हेलो फ्रेंड, नमस्ते, welcome back once again on my channel. कैसे हो आप लोग? दोस्तों आज मैं बाल को लेकर के बहुत ही ज़्यादा एक अच्छा वीडियो आपके सामने लेकर के आई हूँ, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा आपके बाल के hair growth में। आपके बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की शाइन हो जाएंगे, लंबे होंगे, बहुत ही ज़्यादा बड़े होंगे, बहुत ही ज़्यादा मुलायम होंगे। आप देख सकते हैं पहले से मेरे बाल में बहुत ही अच्छी ग्रोथ है, मेरा बाल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है देखने में और छूने में मस्त, मतलब पूछिए मत, बहुत ही ज़्यादा मुलायम, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट लग रहा है। इसके पीछे का राज है जो कि मैं आपको इस वीडियो में एक DIY के ज़रिए बता रही हूँ पूरी डिटेल में कि मैं क्या करती हूँ अपने बालों में, क्या ऐसा चीज़ लगाती हूँ जिसकी मदद से जो है आपके बाल जो है बहुत ही सुंदर और खूबसूरत हो जाएंगे। जैसे कि मेरे बाल है, मेरे बाल बहुत ही सुंदर है। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने थोड़े से हाईलाइट लगाए थे, इस वजह से यहाँ पे थोड़ा सा ब्राउन सा है, लेकिन ओवरऑल मेरा बाल जो है बहुत ही सुंदर है, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आप देख सकते हैं, ये देखिए, तो अच्छी ग्रोथ भी है और लंबाई बहुत ही अच्छे से बढ़ती है, डेंड्रफ फ्री है, मतलब ऑल जो बोलते हैं ना सभी कुछ आपके बाल के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। आज का वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं, लेट गेट स्टार्टेड।
तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए मेरे बाल जो है बहुत ही ज़्यादा बेजान लग रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा रूखे लग रहे हैं। तो चलिए आज का एक जो आइडिया है वो करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने एलोवेरा लिया हुआ है, फ्रेश एलोवेरा है ये। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया एक प्याज यानी कि अनियन, और उसके बाद जो ज़रूरत पड़ेगी वो हमारा है कोकोनट ऑयल। यानी इन तीन जो तीन चीज़ों की मदद से जो आज हम अपना बालों के लिए बहुत ही अचूक नुस्खा करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो एलोवेरा लिया है, इस एलोवेरा का क्या करेंगे, जो कटीला वाला पार्ट है, कांटा वाला पार्ट, उसको निकाल देते हैं काट करके। और उसके बाद यहाँ पे हम लेंगे एक मिक्सी जार, यानी कि जिसमें भी आप ग्राइंड करना वो ला ले, और उसमें इस तरह से छोटे छोटे पीसेस में जो है एलोवेरा को काट करके इसमें डाल दें। उसके बाद हमने जो प्याज लिया है, प्याज को जो है काफ़ी अच्छे से छिलका इसका निकाल करके इसको अच्छे से पील कर लेते हैं और फिर इसको भी छोटे छोटे स्लाइस काट करके हम इसमें डाल देते हैं और इसको बहुत ही अच्छे से यहाँ पे हम ग्राइंड करेंगे। यानी कि जो जूस वाला होता है, क्योंकि ऑलरेडी एलोवेरा में बहुत जूस होता है और प्याज में दोनों मिल करके बहुत ही अच्छे से ग्राइंड होगा। और ये देखिए इस फॉर्म में हो जाएगा ये। और यहाँ पे इसको जो है काफ़ी अच्छे से हमें छानना है, छानेंगे तभी इसके अंदर का जो है रेशा वगैरह जो वो हट जाएगा और हमें प्योर जूस मिलेगा। तो काफ़ी अच्छे से इसको स्टेन कर लेते हैं यहाँ पे। तो आप देख सकते हैं स्टेन करने से जो है इस तरह का मोटा वाला पार्ट निकला है, तो जरूर स्टेन करें, नहीं तो ये बाल, बाल में जाकर के चिपक जाएगा। और हमें यहाँ पे मिला है प्योर जूस, ये देख सकते हैं एलोवेरा और प्याज का। अब यहाँ पे हम डालेंगे हमारा जो तेल हमने लिया हुआ है नारियल का कोकोनट ऑयल, वो डाल देते हैं लगभग दो चम्मच। वैसे आप अपने बाल की लंबाई के हिसाब से कम और ज़्यादा रख सकते हैं और काफ़ी अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
यहाँ पे एक टिप्स दे रही हूँ आपको कि मैं यहाँ पे प्याज का रस को जो है एलोवेरा में डाल करके लगा रही हूँ। अगर आपके पास एलोवेरा अवेलेबल नहीं है तब भी आप प्याज का इस तरह से जूस निकाल करके अपने बालों पे लगा सकते हैं और ख़ास तौर पे आपके बाल का जो जड़ वाला पार्ट होता है वहाँ पे लगाइए। प्याज का रस आपके बाल के लिए वरदान का काम करेगा, आपके बाल जो है बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ करेंगे अगर आपके पास एलोवेरा नहीं है तो। और एलोवेरा है तो जैसे मैं इस वीडियो में बता रही हूँ वैसा ही कीजिए।
तो फ्रेंड्स, हमें जूस मिल चुका है एलोवेरा और प्याज का। अब इसको लगाने की बारी आती है। तो लगाने के लिए यहाँ पे आपको है ना जो बालों का जड़ वाला पार्ट होता है वहाँ पे लगाना है। तो फिंगर टिप की मदद से क्या करें, बालों को इस तरह से अंदर जड़ में ज़रूर लगाएँ और फिर इसका जो है पूरा बाल जब बच जाए तो पूरे बालों पे भी काफ़ी अच्छे से लगा लें, क्योंकि जो जूस है एलोवेरा और प्याज का बहुत ही ज़्यादा वरदान है हमारे बाल के लिए। तो इस तरीके से है पूरे बाल पे लगाना बिल्कुल भी नहीं भूले। यहाँ पे प्याज है, प्याज की वजह से थोड़ा सा आंखों में लग रहा है इसका रस, प्याज थोड़ा सा अनियन का जो स्मेल होता है उसकी वजह से आंख में भी लग रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा सा लगेगा लेकिन बाद में ठीक हो जाएगा। तो काफ़ी अच्छे से हम लगा करके इसको यहाँ पे हमें लगा करके और काफ़ी अच्छे से इसको दो घंटे तक छोड़ना है। इसके लिए क्या करें आप, इस तरह से आप खुले बाल नहीं रख सकते इतना देर तक, तो बाल को काफ़ी अच्छे से ऊपर जो है बांध करके टाई करके यहाँ पे या तो रबर या फिर किसी क्लचर की मदद से इसको होल्ड कर ले और फिर इसको दो घंटे तक सुखा के और उसके बाद हम यहाँ पे शैम्पू करेंगे। शैम्पू यहाँ अच्छे से करना है लगभग दो से तीन बार। तो ये देखिए बहुत ही अच्छे से मैंने शैम्पू करके और सुखा लिया है, आप देख सकते हैं कॉम वगैरह कर लिया है। लगाने के बाद जो है बालों का एक अलग सा टच हो रहा है, मतलब बाल बहुत ही ज़्यादा सिल्की और स्मूथ लग रहे हैं। मुझे तो मेरा बाल बहुत खूबसूरत लग रहा है दोस्तों, आप भी इसके लिए ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, मतलब मैंने जो बताया आप इसको सप्ताह में लगभग एक से दो बार ज़रूर कीजिए, आपके बाल जो है बहुत ही ज़्यादा सिल्की शाइन स्मूथ दिखेंगे। तो बहुत ही खूबसूरत सा नुस्खा है, आप मेरे बाल में शाइन देख सकते हैं। मुझे तो मेरा बाल बहुत ही अच्छा लग रहा है, आपको कैसा लग रहा है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।
फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल वीडियो है। अगर आपके बाल ख़राब हैं, बिल्कुल मुरझाए हुए रहते हैं, शाइन नहीं है, ग्रोथ नहीं है, डैंड्रफ बहुत है, तो ये वाला वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो ये वाला DIY आपको कैसा लगा कमेंट्स में बताइए। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसको ज़रूर क्लिक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, एक एक लाइक का हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए। तो आप सबसे फिर से मिलते हैं एक नए वीडियो ट्यूटोरियल में ऐसे DIY के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching, love you all.